हेलो एवरीवन, मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज और ये आपका अपना फेवरेट चैनल science world. आज की video में हम class 10th की साइंस का जो फर्स्ट चैप्टर है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, इस चैप्टर में बहुत सारी एक्टिविटी हैं, उनमें से एक एक्टिविटी को हम आज की video में डिस्कस करने वाले हैं और वो एक्टिविटी नंबर कौन सा है, 1.4। देखिए जो एक्टिविटी है 1.4, इस एक्टिविटी में हमें बेसिकली चेक करना होगा कि क्या जो combination reaction चलती है कैल्शियम ऑक्साइड और वाटर के बीच, क्विक लाइम में जब हम वाटर को ऐड करते हैं तो क्या ये combination reaction exothermic reaction है या नहीं है, इस चीज़ को हमें चेक करना होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के video का टॉपिक NCERT activity number 1.4। देखिए video को स्टार्ट करने से पहले हमें एक वर्ड का मीनिंग क्लियर होना चाहिए कि भाई combination reaction क्या होती है। हालांकि इस पर हमारी सेपरेट video भी पहले जा चुकी है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। अगर आपने उस video को नहीं देखा है तो एक बार आप उसको देख सकते हैं। देखिए combination reaction का मतलब होता है ऐसी रिएक्शन जिसमें रिएक्टेंट दो होने चाहिए। रिएक्टेंट कितने होने चाहिए? दो। तो दो या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट जब कंबाइंड होते हैं तो एक नया प्रोडक्ट देखने को मिलता है, ठीक। लेकिन अब यहाँ पर हाईलाइट किया जा रहा है exothermic reaction को। exothermic reaction क्या होती है? ऐसी रिएक्शन जिसमें प्रोडक्ट के साथ क्या होता है, हीट रिलीज होती है। हमने हीट नहीं दी, हमने हीट प्रोवाइड नहीं की, लेकिन जो प्रोडक्ट होता है ना उसके साथ हीट रिलीज होती है। तो इसी चीज को हमें आज की इस एक्टिविटी में समझना है। जब हम कैल्शियम ऑक्साइड की रिएक्शन कराते हैं वाटर के साथ, तो क्या जो प्रोडक्ट बनेगा उसके साथ हीट रिलीज होगी या नहीं होगी? अगर हीट रिलीज होती है तो हम कह सकते हैं कि भाई कैल्शियम ऑक्साइड जब वाटर के साथ रिएक्शन करता है, दोनों को हम कंबाइन करते हैं, तो ऐसी जो रिएक्शन होती है, तो ये जो रिएक्शन होती है इसको हम exothermic reaction कह सकते हैं। लेकिन इसकी शर्त क्या है? प्रोडक्ट की साइड हीट रिलीज होनी चाहिए, तभी हम कह सकते हैं कि ये combination reaction जो है वो exothermic reaction है। अब देखिए इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए हमें किस किस मटेरियल की आवश्यकता होती है, तो यहां पे ऐसे नोट कर सकते हैं आप, मटेरियल रिक्वायर्ड। क्या क्या मटेरियल चाहिएगा आपको? फर्स्ट बीकर, ठीक है, एक ऐसा कंटेनर जिसमें आप मटेरियल्स को ऐड करेंगे। Next calcium oxide, calcium oxide को क्विक लाइम के नाम से भी जाना जाता है। और लास्ट नंबर थर्ड वाटर। तो ये तीन चीजों की आपको आवश्यकता पड़ेगी इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए। अब देखिए इसका प्रोसेसर क्या है। सबसे पहले आप एक कंटेनर लेंगे, इस कंटेनर में आप क्विक लाइम CaO calcium oxide को ऐड करेंगे। इस तरीके से यहां पर हमने कैल्शियम ऑक्साइड ले लिया है, ठीक है, 5 ग्राम के नियर बाय आप उसको ले सकते हैं। उसके बाद आप इसमें क्या ऐड करने वाले हैं, वाटर।
ठीक है, इस तरीके से आप यहाँ पर वाटर ऐड कर देंगे। यहाँ पर नाम नोट कर लेते हैं, ये कैल्शियम ऑक्साइड है और ये वाटर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमें जो तीन चीज़ों की आवश्यकता है वो क्या-क्या है। एक बीकर लेंगे आप, कैल्शियम ऑक्साइड लेंगे और वाटर लेंगे। जब बात की जाती है प्रोसीजर की तो सिंपल प्रोसीजर है। एक आपने बीकर लिया, उसमें 5 ग्राम के नियर बाय आपने कैल्शियम ऑक्साइड को डाला, क्विक लाइम को डाला, जिसको जनरल भाषा में चूना कहा जाता है। नेक्स्ट आपने क्या करना है, वाटर को ऐड कर देना है। जब आप पानी को ऐड कर देते हैं कैल्शियम ऑक्साइड के साथ, ठीक है, कैल्शियम ऑक्साइड में वाटर को ऐड कर देते हैं किसी बीकर के अंदर, तो होता क्या है, आप इस कंटेनर पर टच करके देखते हैं फिंगर्स को, तो आपको कुछ हीट फील होगी। कंटेनर की जो वॉल होती है स्लाइटली वार्म होने लगती है। अगर हम इस चीज़ को रिएक्शन के फॉर्म में दिखाएं तो देखिए रिएक्शन कैसे लिखेंगे आप, कैल्शियम ऑक्साइड प्लस वाटर और आगे क्या प्रोड्यूस होगा, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस प्लस हीट। अब आप नोटिस करना, स्टार्टिंग में मैंने आपको क्या बताया था, exothermic reaction क्या होती है, जिसमें हीट रिलीज होती है। हमने हीट नहीं दी लेकिन हीट रिलीज हो रही है। इसी तरह की रिएक्शन को exothermic reaction कहा जाता है। हमारे जो ये एक्टिविटी है 1.4, इस एक्टिविटी में बेसिकली टारगेट क्या है, ये चेक करना कि जो कैल्शियम ऑक्साइड होता है जब हम उसमें वाटर को ऐड करते हैं और हमने हीट नहीं दी, सिंपल उसको ऐड कर दिया एक कंटेनर के अंदर, एक बीकर के अंदर, तो क्या होता है, जो प्रोडक्ट बनता है ना सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, मतलब लाइम वाटर जब बनता है तो ये जो स्लेक्ड लाइम बन रहा है, स्लेक्ड लाइम इसका दूसरा नाम है, तो जो स्लेक्ड लाइम बनेगा इसके साथ हीट रिलीज होती है, तो कंटेनर की वॉल जो है गर्म हो जाती है। आप उसको सिंपल ऐसे हाथ से चेक कर सकते हैं, क्लियर। तो ये बात साबित हो जाती है कि भाई कैल्शियम ऑक्साइड और वाटर को जब हम ऐड करते हैं, ये जो combination reaction है ये एक exothermic reaction है, क्लियर। और यही हमारे से पूछा जा रहा था activity 1.4 में कि क्या कैल्शियम ऑक्साइड जब वाटर के साथ ऐड होता है तो ये रिएक्शन जो combination reaction है, ठीक है, कॉम्बिनेशन तो है क्योंकि दो या दो से ज्यादा जो रिएक्टेंट कंबाइंड होते हैं ना उस रिएक्शन को combination reaction कहते हैं और एक नया प्रोडक्ट बनाते हैं, ठीक है। तो ऐसी रिएक्शन को हम क्या exothermic reaction कह सकते हैं? तो आंसर है हाँ, हम इस रिएक्शन को exothermic reaction कह सकते हैं। कैसे पता चला? कंटेनर की वॉल जो है स्लाइटली वार्म होने लगती है और रिएक्शन की फॉर्म में अगर आपको दिखाना है तो आप ऐसे लिख सकते हैं, क्लियर। तो आज के video में हमने क्या डिस्कस किया कि एनसीईआरटी का जो फर्स्ट चैप्टर है chemical reaction and equation class 10th की साइंस का, उसमें देखिए बहुत सारी एक्टिविटी दी हुई है, उनमें से एक activity 1.4 आज की video में हमने क्लियर की, जिसका मेन टारगेट क्या था, एम क्या था इस एक्टिविटी का, कैल्शियम ऑक्साइड जब वाटर से ऐड होता है, किसी कंटेनर के अंदर आप ऐड करते हैं दोनों को, तो ये जो combination reaction होती है इसको चेक करना था कि ये जो combination reaction होगी इसके रिजल्ट में जो प्रोडक्ट बनेगा, तो क्या हम इस रिएक्शन को exothermic reaction कह सकते हैं या नहीं कह सकते, ये चेक करना इस एक्टिविटी का मेन उद्देश्य था। क्लियर? तो ये जो NCERT की एक्टिविटी नंबर 1.4 है, इसके जरिए आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि भाई combination reaction वाटर और कैल्शियम ऑक्साइड की जो होती है वो एक exothermic reaction है। ठीक है, तो आज के video में बस इतना ही। और video अगर पसंद आती है तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो video को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से जुड़े रहिए science world चैनल से। मिलते हैं नेक्स्ट video में साइंस के एक नए टॉपिक के साथ।